नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का PathFinder पर। सो भारत की Defence एस्टैब्लिशमेंट्स ने एक नया फैसला लिया है कि चाइना और Pakistan के बॉर्डर्स के ऊपर एक नया Defence सिस्टम यहाँ पे लगाया जाएगा, जिसका कि नाम है LORROS सिस्टम। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, इकोनॉमिक टाइम्स की ये खबर है, India to enhance the observation system LORROS at the China Pakistan border. दोस्तों ये वाला जो टॉपिक है वैसे तो कई सारे कारणों की वजह से इंपॉर्टेंट है ही कि क्यों हम यहाँ पे हमारा जो बॉर्डर ऑब्जर्वेशन सिस्टम है उसको इंप्रूव क्यों कर रहे हैं, लेकिन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हमारे लिए बीइंग UPSC एस्पिरेंट्स इसलिए हो जाता है because अगर आप देखेंगे पिछले कुछ सालों के जो पेपर्स हैं UPSC GS मेंस पेपर 3 में ये वाला सवाल कम से कम दो बार पूछा जा चुका है। 2013 का ये क्वेश्चन आपके सामने रखा हुआ है मैंने, how far are India's internal security challenges linked with the border management. 2016 का क्वेश्चन तो और भी सटीक है, border management is a complex task due to difficult terrain and hostile relations with some countries. तो इस तरह के सवाल UPSC में कई बार पूछे जाते हैं। इसी के चलते इस तरह की जो डेवलपमेंट्स होती हैं जो कि हमारी Defence मिनिस्ट्री या फिर Defence एस्टैब्लिशमेंट्स के द्वारा ली जाती हैं, हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। बात करेंगे कि क्या वजह है, व्हाट इज द बैकग्राउंड जिसके चलते India को अपने यहां पर Defence सिस्टम्स को इंप्रूव करने की जरूरत पड़ी। ऑल्सो बात करेंगे क्या खासियत है LORROS सिस्टम के अंदर। चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं यहां पर दिए गए Telegram Channel के माध्यम से। राइट गाइस, तो बैकग्राउंड को अगर समझें तो सबसे पहले तो there is the big dragon यानी कि चाइना जो कि हमारे साइड में बैठा हुआ है, जिसमें कि एलएसी के ऊपर चल रहा जो हमारा गतिरोध है वो लगभग अब डेढ़ साल क्रॉस कर चुका है। और अगर आप देखें जस्ट तीन चार दिन पहले की ही खबर है, चाइना अभी भी शांत नहीं हुआ है, वो अभी भी India को ही ब्लेम करता है गलवान वैली में जो भी भिड़ंत हुई थी। तो ये केवल एक यहां पर ट्रांसग्रेशन नहीं हुआ है, आपको हर साल कई बारी ट्रांसग्रेशन देखने को मिल जाते हैं बाय द चाइनीज फोर्सेस, जो कि India की सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट के लिए काफी बड़ा कंसर्न बन चुका है। आपके सामने एक उदाहरण पेश करता हूं, जस्ट आज से दो तीन दिन पहले की खबर है, चाइना की जो पीपल्स लिबरेशन आर्मी है उसने उत्तराखंड के बाराहोती में इंकर्जन करी और वहां पर एक पुल को डैमेज करते हुए वो लोग वापस चले गए। आपको देखते हैं यहां पे देख सकते हैं कि more than 100 Chinese soldiers and 55 military horses entered a demilitarised zone at Barahoti in Uttarakhand. ये भी कुछ उदाहरण बेसिकली इसी तरफ इशारा करता है कि हमें हमारी जो बॉर्डर के ऊपर Defence सिस्टम्स हैं, सर्वेलेंस के सिस्टम्स हैं, उसको इंप्रूव करना होगा। इसके अलावा अगर आप देखें Pakistan की तरफ से आपको मालूम है कितनी तेजी से एलओसी के ऊपर जो सीज फायर की वायलेशंस हैं वो हो रही हैं। आपके सामने है fresh infiltration for Pakistan testing the LOC ceasefire. उसके बाद द हिंदू की यह खबर है, first ceasefire violation on LOC in Tangdhar sector since February, यानी कि यहां पर आपके ऐसे ऐसे एरियाज जहां पर ऑलमोस्ट एलओसी पे वायलेशंस होनी बंद हो चुकी थी, वहां पर भी वायलेशंस देखने को मिल जा रही हैं।
ये वाला रिसेंटली डेटा सामने आया था कि frequent incidents of security breach along the border with China and Pakistan, basically यही कुछ कारण बन चुके हैं जिसकी वजह से इंडिया अपना जो बॉर्डर पे सिस्टम है उसको बेहतर करना चाहता है। इसके अलावा भी अगर आप देखें यहाँ पर केवल ये कहानी Pakistan और चाइना के साथ नहीं बल्कि बांग्लादेश और म्यांमार के साथ भी हमारी कहानी काफी हद तक सिमिलर है। देखिए दोस्तों, जो बांग्लादेश का हमारा बॉर्डर है वो भी काफी जगह से पोरस बॉर्डर है। पोरस का मतलब क्या होता है कि बॉर्डर हर जगह पे फेंसिंग होनी यहाँ पर काफी मुश्किल है, because कई जगह पे आपके घने जंगल हैं, कई जगह पे आपकी नदियां हैं जिसकी वजह से फेंसिंग नहीं हो पाती है, और यहाँ पर इसी की वजह से कई सारे लूप होल्स, कई सारे गैप्स क्रिएट हो जाते हैं जिसका कि गलत इस्तेमाल कई बार मिलिटेंट्स के द्वारा या फिर इंसर्जेंट्स के द्वारा किया जाता है। ये वाली कहानी बांग्लादेश के केस में तो है ही, और रिसेंटली हमने एक्सपीरियंस किया म्यांमार में जब तख्ता पलट हुआ वहां की मिलिट्री के द्वारा, और जो पोरस बॉर्डर्स थे उसकी वजह से जो हमारा नॉर्थ ईस्ट का स्टेट है मिजोरम, वहां पर कई सारे रिफ्यूजीज आके रहने लगे। और आप यहां पे देख सकते हैं कि after the February Myanmar military coup लगभग साढ़े आठ हजार के आसपास म्यांमार नेशनल्स हैं जो कि इंडिया में क्रॉसओवर कर चुके हैं। ये वाला रिसेंटली गवर्नमेंट ने बताया था राज्यसभा को। ये सारी की सारी कहानियां बेसिकली इसी तरफ इशारा करती हैं कि भारत को बॉर्डर के ऊपर अपने सर्वेलेंस के सिस्टम्स को, अपनी टोही करने की प्रणाली को इंप्रूव करने की काफी आवश्यकता है। इसी पर्टिकुलर बैकग्राउंड के चलते दोस्तों ये वाला जो सिस्टम है जिसका हम नाम ले रहे हैं LORROS सिस्टम, इसको यहां पर भारत फर्दर एनहांस करने वाला है। LORROS की फुल फॉर्म क्या है आपको बताना चाहूंगा, आप यहां पे देख सकते हैं। LORROS basically stands for long range reconnaissance and observation systems. इसको बनाने वाली कंपनी, I am sure आपने इसका नाम सुना होगा, इंडिया ने कई सारी चीजें इस पर्टिकुलर कंपनी से प्रोक्योर करी हैं। इजराइल बेस्ड कंपनी है जिसको कि एल्बिट सिस्टम्स कहा जाता है। आप यहां पे देख सकते हैं it is an Israel based international defence electronics company engaged in a wide range of programs throughout the world. और ये वाली कंपनी है जो कि आपका ये आपका LORROS सिस्टम है जिसको कि प्रोवाइड करवाती है। आपको बता दूं दुनिया में one of the most advanced अगर किसी कंट्री के पास बॉर्डर मैनेजमेंट का सिस्टम है तो दोस्तों वो इजराइल ही है, जो कि इतने ज्यादा आधुनिक तरीके वाले, आधुनिक लेवल के यहाँ पे बॉर्डर मैनेजमेंट सिस्टम्स को तैयार करवा रही है। यहाँ पे अगर आप देखें भारत ने इसको अपग्रेड करने का फैसला एक और कारण की वजह से भी लिया है। जो हमारा एग्जिस्टिंग, अ, यहाँ पे इक्विपमेंट लगा हुआ है वो अगर किसी ह्यूमन टारगेट को आइडेंटिफाई करना होता है तो 15 किलोमीटर की दूरी से ज्यादा वो नहीं देख सकता है। अगर किसी व्हीकल को आइडेंटिफाई करना होता है तो 24 किलोमीटर से ज्यादा दूरी वो नहीं देख सकता है। लेकिन जो हमारा अपग्रेडेड यहाँ पे LORROS सिस्टम होगा, इसकी आप ध्यान से देखिए विशेषताएं क्या हैं। जो इसमें लगा हुआ सेंसर सिस्टम है ये हमें लॉन्ग रेंज का सर्वेलेंस ऑफर करता है दोनों ही दिन में और रात में। अगर ह्यूमन टारगेट्स की बात करें तो ये ह्यूमन टारगेट्स को रिकॉग्नाइज कर सकता है 20 किलोमीटर की दूरी पर। इसके अलावा जो आपके मूविंग व्हीकल्स हैं और जो आपके स्टेशनरी व्हीकल्स हैं इनको ये आइडेंटिफाई कर सकता है 40 किलोमीटर और 15 किलोमीटर की दूरी के ऊपर रिस्पेक्टिवली, यानी कि इसकी जो रेंज है वो एग्जिस्टिंग वाली रेंज से काफी बेहतर है।
और ये वाली हमारी रिक्वायरमेंट जो आर्म्ड फोर्सेस ने दी थी, ये वाला अपग्रेडेड LORROS सिस्टम इस रिक्वायरमेंट को पूरा भी करता है। इतना ही नहीं, रिक्वायरमेंट ऑफ आर्म्ड फोर्स में ये भी आता है कि हमारा जो सर्वेलेंस सिस्टम होना चाहिए वो काफी कॉम्पैक्ट होना चाहिए, काफी पोर्टेबल होना चाहिए, ताकि जब चाहें हमारे जो सैनिक हैं वो उसको एक जगह से दूसरी जगह उठाकर भी लेके जा सकें, which can detect and recognise the human and the vehicle targets during day and night with simultaneous recording facility. तो ये सारी की सारी चीजें अगेन आपका LORROS सिस्टम ऑफर करता है, लेकिन अपग्रेडेड वर्जन जो कि हमारे पास अभी तक अवेलेबल नहीं था, राइट। इसके अलावा दोस्तों आपको बताना चाहूंगा कि इंडिया ने रिसेंट सी बात है, जस्ट आपके सामने है, ये देखिए दिसंबर 2020 की ये खबर है कि तीन सिस्टम थे जो कि हमारे डीआरडीओ के द्वारा बनाए गए थे, जिसमें एक सिस्टम था आपका बॉस, बॉर्डर सर्वेलेंस सिस्टम, जो कि हैंडओवर किया गया था भारत के रक्षा मंत्री मिस्टर राजनाथ सिंह जी के द्वारा टू दी आर्म्ड फोर्सेस। ये भी आपका बॉर्डर सर्वेलेंस सिस्टम है जो कि हमारा लद्दाख के बॉर्डर एरिया के ऊपर डिप्लॉय किया हुआ है। इसको डेवलप करने वाली जो लेबोरेटरी है, this is the instruments research and development establishment in Dehradun. ये भी काफी सक्सेसफुल है, लेकिन हमें जो अभी जरूरत पड़ रही है हमारी रिक्वायरमेंट के अनुसार वो बेसिकली हमारा LORROS का सिस्टम है जो कि इंडियन आर्मी के द्वारा प्रोक्योरमेंट को सामने पेश किया गया है। वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली बताइएगा। जाने से पहले बताना चाहूंगा कि इस रविवार के दिन आपको हिस्सा लेना है UPSC CSE ज्योग्राफी कॉम्बैट में, जिसमें कि मेरे द्वारा भी कई सारे सवाल बनाए गए हैं। एनरोल करते समय आपको यूज करना होगा कोड ANIUPSC। इसके अलावा अगर आप लोग Unacademy से IAS परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं और अगर आप लोग ANIUPSC कोड का इस्तेमाल करते हैं, उस केस में आपको ये सारे के सारे बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। आपको बता दूं दोस्तों कि ये सारे के सारे बैचेस शुरू होने वाले हैं और ये वाले भी आपको सब्सक्रिप्शंस अवेलेबल करवा दी जाएंगी अगर आप लोग कोर्स में एनरोल करते हैं तो। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.